हेलो गाईज, वेलकम बैक, क्या हाल, सब बढ़िया, सलो, कंटिन्यू करते है अपना, क्यापिटल बजेटिंग डिसीजन, ठीक है, वेच इस यूनिट नंबर, टू, आफ, ए-फ-म, ठीक है, तो क्यापिटल बजेटिंग डिसीजन कर रहे हैं अभी हम इसमें, ठीक है, और हो होप सो, कि या तो इस वीडियो में, या फिर इसके बाद, जा स्यादा, एक और, मैक्सिमम, ठीक है, उसमें खतम हुजाएगा, अपना ये यूनिट, ठीक है, कंटिन्यू करते हैं, तो आज हम पढ़िएंगे, सबसे पहले, क्यापिटल बजेटिंग, क्यापिटल बजेटिंग, अन्डर, रिस्क, एंड, अन्सर्टेन्टी, ठीक, इंपोर्टेन्ट है, काफी है, अब देखो, अब तक हमने पढ़ा, जिदर हमने रिस्क को कंसीडर नहीं करा, ठीक है, अब तक हम जो भी पढ़ते आ रहे थे, टेक्निकों के रहे हैं, वेल्योशन की, उसके अंदर हमने किसी के अंदर भी रिस्क को वेल्योटी नहीं करा, ठीक है, तो बेसिकली सबसे बहले समझते है, रिस्क होता क्या है, ठीक है, रिस्क क्या है, तो रिस्क इस अन्सर्टेन्टी, मतलब किसी भी चीज़ की बारे में uncertain होना वही risk होता है ठीक है तो यहाँ पर capital budgeting decision में किस चीज़ की uncertainty है returns की uncertainty of returns means risk ठीक है तो यानि कि जो return मिलेंगे हमें वो uncertain है ठीक है that means जो हमारे को cash flow मिल रहा है ठीक है जो भी हमको cash flow मिलेंगे either they will be known अगर known है तो कोई risk ही नहीं फिर no risk जब हमें पहले से पता है कि हमें इतना cash flow मिल जाएगा तो कोई risk नहीं फिर तो अगर known है case flow है ना अगर cash flow क्या है known है तो कोई risk नहीं है but अगर जो cash flow मिलेंगे हमें वो unknown है ठीक है unknown unknown कहलो या uncertain कहलो ठीक है ठीक है हमें पता नहीं कितने मिलेंगे कितने नहीं मिलेंगे तो उस case में क्या आता है उस case में risk factor involved होता है ठीक है उस case में हमारा risk है involved ठीक तो यानि कि जब भी हमारा को cash flow अगर cash flow में पता है कि ये मिलने वाला है तो हमारा कोई risk नहीं है फिर तो ठीक है लेकिन अगर cash flow में पत हमने क्या करा था ठीक है एंपी भी आयर या कोई सी भी टेक्निक का हम डिरेक्टली उस करके हम इवैलुट कर सकते हैं ठीक है इसके इंदर तो कोई जरूत नहीं है लेकिन अगर मालोक कैस फ्लो हमें पता ही नहीं है यानि अन्नोन है ठीक है तो वहां पर क्या करना पड़ेगा वहां पर हमें मेजर करना पड़ेगा रिस्क को भी समझ गए और उसको क्या करना पड़ेगा अर्जस्ट करना पड़ेगा फिर रिस्क को अर्जस्ट करने के बाद तब हम इवैलुट करेंगे ठीक है समझ गए तो जो टेक्निक्स यहां पर यूज होनी है वो टेक्निक्स क्या है बेसिकली तो ऐसी टेक्निक्स है वो जिसके अंदर रिस्क और रिटन दोनों को एवेलुट के जाता है ठीक है रिस्क एंड रिटन्स ओफ दा प्रोपोजल इस इवेलुट तो दोनों चीजों को एवेलुट करेंगे हैं मैं आपे ठीक समझगे गाईज देखो जैसे कि एग्जामपल समझते हैं कि मतलब नोन और अनोन से क्या एफेक्ट पड़ेगा या कौन से होते हैं नोन और अनोन ठीक है जैसे कि हमारे पास एक एग्जामपल है ठीक है पहले एग्जामपल हमारे पास cash flows है ठीक है हमने पहले year cash outflow किया ठी हमको 70,000 मिल रहा है ठीक है next year मतलब at year at end of year 1 first year के end पे हमें 70,000 मिल गया तो यहाँ पर क्या है cash flow is known cash flow हमें पता है means no risk कोई risk नहीं है आपर ठीक है यह कोई risk no risk वाला case है यानि कि यहाँ पर जो return है कह सकते है return is certain और जब return certain होगा तो कोई risk involvement होगी नहीं आपर ठीक है अब example दूसरा देखते है मालो इसमें हमारे पास cash flow है ठीक है वह हमने 50,000 पहले दिया then next year का हमसे बोल दे जाए कि या तो 60,000 मिल सकता है या फिर मिल सकता है 70,000 ठीक है या मिल सकता है 70,000 अब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मतलब हमको confirm नहीं है ठीक है यानि return is not certain return is not certain तो this means risk is involved risk is involved तो यहाँ पर हमारे पास क्या है risk involved है इस वाले में ठीक है समझे तो इसका मतलब यह वाला जो proposal है इसमें risk contained है risk का factor involved है इसके इंदर ठीक अब अगर हम ऐसे समझें कि एक और example देखते है ठीक है यह cash flows है हमारा ठीक है 50,000 हमने दिया then we will receive 20,000 at the year end of one ठीक है फिर हमको यह हमारा time है year मैं इदल लिख देता हूँ यह 0, 1, 2, 3, and 4 ठीक है फिर हम से मालो कह देता है कि यहां तो 30,000 मिलेंगे ठीक है यहां फिर हमें मिलेंगे 35,000 second year के end में फिर कहता है यहां तो 10,000 मिलेंगे भई यहां मिलेंगे आपको 25,000 ठीक है फिर third year कहता है यहां तो 25,000 मिलेंगे यहां आपको मिलेंगे 30,000 अब आप यह बताओ, यहां तक तो हमें पता है, ठीक है, यहां पर क्या हमारा return certain है, मतलब return is known, known कहलो या certain कहलो, ठीक है, तो return is known, therefore no risk, यहां तक तो कोई risk है नहीं अपने को, ठीक है, यहां पर तो कोई risk नहीं है, मतलब यहां पर risk free है, यहां तक अपन, लेकिन यहां से यहां रिस्क का मतलब यहाँ पर क्या है दस कंटेन रिस्क देरफुर यहाँ पर किसका इंवल्मेंट है रिस्क का इंवल्मेंट है समझ गए तो यहाँ पर देखते हैं एक बारी theoretical point of view से कि कि तरह के रिस्क हो सकते हैं ठीक है टाइपस ऑफ रिस्क हाला कि इस पर आएगा नहीं थेओरिटिकल कोश्टन ठीक है बागी आप समझ लो ठीक है पॉइंट्र समझ लेते हैं तो देखो सबसे पहले होता है प्रोजेक्ट स्पेसिफिक रिस्क मतलब जो प्रोजेक्ट वाइज कम है ठीक है तो ऐसे करके करता है ठीक है ठीक है इसके लावा और क्या हो सकता है काम कर 테क में या अजैसे लेपना जैसे caram कर रहें ठीक है किसी भी तो उस इंडेस्ट्री का रिस्क ठीक है रिस्क बहुत तरह के हो सकते हैं इसके लावा international risk अगर हम international business करते हैं या फिर let's suppose हम कोई raw material यूज़ करते हैं जिसके इंदर हमारा जो raw material है वो international है ठीक है या फिर जो import किया जाता है तो वह वी एक तरह कर रिस्क है इसके लावा और कौन सा रिस्क हो सकता है तो market risk हो सकत होते हैं तो यह सारे common types of risk हैं ठीक है अब हम आगे चलते हैं कि मतलब हमें इसके अंदर जब risk factor involved करना होता है तो क्या अजंशन लेते हैं ठीक है अजंशन अंडर रिस्क यानि कि जब capital budgeting decision evaluate करेंगे तो कौन सी अजंशन लेंगे ठीक है अजंशन अंडर रिस्क ठीक है कि सबसे पहले assumption जैसे लास्ट वीडियो में हमने पढ़ाता capital reasoning के बारे में ठीक है अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन पर पढ़ा है उसका link देख लेने के बारी ठीक है तो capital reasoning पढ़ी थी तो हम ऐसा आजियू करके चलते हैं रिसक जब consider करके चलते हैं कि फर्म के पास capital available है कोई तरह से यानि कि वो कोई भी profitable option ठुकरा नहीं रही है सबको accept करने के लिए ready है यानि कि फर्म इस नौट हविंग एनी capital reasoning ठीक है फर्म के पास कोई capital reasoning नहीं है that means नो नो प्रॉफिटेबल ओप्शन विल बी रिजेक्टिड यानि कोई भी profitable option रिजेक्ट नहीं कर रहे हैं हम सबको accept करने के लिए ready है ठीक है हमारे पास capital है और दूसरा रिस्क उसी में होगा जिसके इंदर हम क्या है जिसके इंदर अंसर्टेनिटी है ठीक है लेकिन यहाँ पर हमें सबसे पहले जो cash outflow है यानि कि जो हमारी net investment है ठीक है उसका तो पता होना चाहिए ठीक है वह सर्टेन होना चाहिए ठीक है यानि कि net investment is known with certainty वह तो मैं पता है कि वह कितना दिन है यानि initial cash outlay कितना होगा वह मैं पता होना चाहिए इसके लावा इसके लावा यहाँ पर है जो set होते हैं जैसे कि अभी हमने देखे set available थे हर year के लिए हर year के लिए हर year के लिए क्या available थे तो जो set है set of cash inflows set of cash inflows are known मतलब सारे sets के बारे में पता होना चाहिए यानि कि जैसे मैंने बताया कि second year हमको या तो 30,000 मिलेगा या तो 35,000 मिलेगा तो ऐसे जो set है उनकी जानकारी होनी चाहिए हमारे पास ठीक है यानि कि जो भी हमारे mutually exclusive set होंगे देखो उन में से दोनों तो मिलेंगे नहीं तो सारे set कैसे है mutually exclusive है that means एक ही मिलेगा उन में से कोई भी ठीक है mutually exclusive and exhaustive ठीक है जितने भी हमारे पास set है उन सब का हमें पता रहना चाहिए ठीक है इसके लावा जो हमारा required rate of return है required rate of return ठीक है is given वो given है ठीक इसके लावा the firm is risk-avers the firm is risk-avers risk-avers का क्या मतलब हो गया ठीक है यही सबसे important वाली जमसन है भाई ज्यान से याद रखना इसको ठीक है risk-avers का मतलब कि firm में ऐसा नहीं कि loss करने निकल रहे है वो risk कम लेना चाहते है ठीक है risk नहीं लेना चाहते है यानि कि वो कोई एसा प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं करेगा ठीक है विल नौट एक्सेप्ट एनी प्रपोजल जिसका रिस्क जो है ठीक है जिसका रिस्क क्या है रिस्क तो बहुत जाद है ठीक है रिस्क तो बहुत जाद है बट उसके मुकाबले जो return मिलने वाल है ठीक है वो बहुत कम है यानि कि इतना कम है कि इसको compensate भी नहीं कर पा रहा है ठीक है इसको compensate भी नहीं कर पा रहा है इस risk को ठीक है तो इतना कम है अगर तो ऐसे proposal को तो कोई कोई प्रपोजल मालो हमारा रिस्की है ठीक है रिस्की प्रपोजल होगा अगर हमारा कोई उसको जब ही हम एक्सेप्ट करेंगे इफ रिटन जो उससे हमें रिटन मिलेंगे ठीक है वो किस से ज़दा होने चीए higher than the रिस्क मतलब जितना रिस्क ले रहे हैं उससे ज़दा करेंगे उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं यानि रिटन रिस्क जिससे की हमारा कंपनसेशन हो जाए ठीक है कंपनसेट कर पाए उस रिस् ओके तो यह यह उता है रिस्क पैवर सोना ठीक है यानि की रिसक ले रहे हैं अब देखो जैसे कि मालो इसमें दोधो वो situation सराइज हो सकती है risk ever sony में ठीक है कैसे decision लेंगे अगर मालो हमारे पास दो proposal है ठीक है A and B उनका जो NPV है ठीक है उनका या क्या सॉरी NPV नहीं उनका जो required rate of return है ठीक है उनका जो required rate of return है required rate of return वो क्या है given है दोनों का ठीक है same है मतलब same है दोनों का required rate of return then कैसे हम decision लेंगी किसको accept करना है ठीक है तो हम देखेंगे risk यान्लिक कगर required rate of return दोनों का same है ठीक है तो वहाँ पर हम क्या करेंगे risk के आदार पर decision लेंगे that means जिसका risk minimum हुआ ठीक है इन दोनों में से जिसका risk minimum大家好 ठीक उसको हम क्या कर लेंगे accept कर लेंगे ओके और दूसरा सिनारियो अगर मालो ऐसे कहके रखे कि यहाँ पर दोनों प्रपोजल यह और भी रिस्क जो है हमारा दोनों में जितना भी मतलब इनके साथ रिस्क जुड़ा हुआ है वह सेम है ठीक है इसका भी रिस्क उतना ही है इसका तो हम कैसे लिएंगे decision तब हम decision लिया required rate of return के basis पे रिक्वार क्यूर टोफ रिटन के basis पे यानि कि जिसका जादा होगा ठीक है अगर इसका जादा होगा तो इसको accept दर लेंगे इसको कर देंगे reject समझ गे तो यानि कि जिसका जादा होगा ठीक है greater आर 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 प्रपोदल विल बी एक्सेप्टेड ओके समझ गए तो यहाँ पर हम देखते है अब आते हैं हम टेक्नीक्स पे ठीक है टेक्नीक्स आफ evaluating risk मतलब रिस्कों को evaluate करने की कौन कौन सी टेक्नीक्स है हमारे पास तो देर आर टू टाइप्स आफ टेक्नीक्स ठीक है पहली हमारी है conventional ठीक है conventional टेक्नीक्स और दूसरी हमारी statistical statistical टेक्नीक्स ठीक है पहली conventional टेक्नीक्स और दूसरी statistical टेक्नीक्स ठीक है conventional में कौन सी आती है conventional में basically वो मैं पहले लिख देता हम फिर समझेंगे हम तो ठीक है इसके अंदर कौन कौन सी है तो इसके अंदर है अपनी पेवेक पीरेड जो मने पेवेक पीरेड वाला पड़ा था ठीक है फिर देन इसके इंदर है R.A.D.R. Risk Adjusted Discount Rate ठीक है Risk Adjusted Discount Rate Then we have Certainty Equivalent Short में जिसको C.E. बोलते है Then we have Sensitivity Analysis Sensitivity Analysis ठीक है तो ये दोनों तो ना ये दोनों तो अपनने Graduation ये तीनों बलकि ये तीनों तो Graduation Level पे भी है ठीक है बाकि अपने M.COM में ये और ये Statistical में से कुछ नहीं है इसके इंदर कौन कौन सी है तो इसके इंदर है Probability Probability Distribution Approach Probability Distribution Approach इसके लावा इसके इंदर है इसके लावा पास Simulation Simulation Analysis ये कुछ टेक्निक्स हैं हमारी जो Risk के लिए Use होती है ठीक है Risk के अलकुलेट करने के लिए अब हम एक करके पढ़ते है इन टेक्निक्स को तो फर्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे Conventional Technique ठीक है Conventional Technique के बारे में पढ़ेंगे इसमें तो Conventional में मैंने सबसे पहले कौन सी बताई सबसे पहले आपको बताई Payback Period वाली ठीक है तो Payback Period में क्या होता है Basically Payback Period आपको याद होगा हमने कैलकुलेट करना सीखा था Conventional Technique जो भी होती है ये सारी इनको और नामों से भी जानते हैं जैसे कि इसको Traditional Technique भी कहते हैं Traditional Technique भी आई है इसके लावा इनको अपन Non-Mathematical Technique भी कहते है यानि कि Traditional Technique भी कहते हैं और Non-Mathematical Technique भी कहते हैं तो जो Conventional Technique होती है ये सारी Based होती है किस पर अजमसंस पर Based on theoretical assumptions इन सब की अपनी अपनी अजमसंस होती है मतलब जितनी भी टेक्निक सब हैं इसके अंदर उन सम्में अजमसंस लेके चलते हैं कुछ ठीक है तो उन सब पर Based होती है तो हम सबसे पहले पढ़ दें कौन सी ये Payback Period वाली ठीक है तो Payback Period आपको पता है Payback Period में क्या होता है जो हमारा Cash Outflow था ठीक है तो इसके इंदर रिस्क को incorporate करने के लिए मतलब इसमें रिस्क को सामिल करने के लिए हम क्या करते है जो हमारा Target Period होता है जैसे कि आपको याद होगा हम पहले क्या कर रहेते है Payback Period करते है ठीक है तो Payback Period जो calculate करते है फिर उसको किस से किस से हम comparison करते है जो हमारा Target Period होता है ठीक है तो Target Period होता है उससे compare करते है तो Target Period हमारा कौन होता है जो management decide करता है कि इतने दिन में तो आ जाने चीए हमारी Capital Office यानि जो initial investment है वो recover हो जाने चीए इतने समय में ठीक है फिर उसको comparison करते है तो मतलब उसके बराबर होगा तब indifferent हो सकते है अगर उससे shorter है हमारे Target Period जितना था उससे अगर कम है ठीक है अगर Payback Period तो तो हम कर लेंगे accept ठीक है तुरंद कर लेंगे लेकिन अगर Target से जादा होगा तो नहीं करते accept अब Risk के factor को involve करने के लिए प्रोजक्ट कर देंगे फिनोमेना है, that means कि time जितना जादा होता है, risk उतना जादा होता है, ठीक है, किसी भी चीज में, मतलब shorter period में कम risk होता है, और long period में risk जादा होता है, ठीक है, यानि time bound है, risk कम, ठीक, तो देखो, risk जो होता है, मतलब अगर कोई cash flow जो मिल रहा है, कोई cash flow जो मिल रहा है, वो जितने short period में मिलेगा, ठीक है, जितना उसको recover करने का short period हुआ, उतना ही हमारे लिए risk कम है, क्योंकि हम क्या करेंगे, उसी capital को, जो मतलब cash inflow मिलेगा, अगर वो जल्दी मिल पा रहा है, तो हम दुबार से reinvest कर सकते हैं, ठीक है, तो यहां पर अब इस method की assumptions है कुछ, जैसे कि मैंने बताया है, यहां पर सम methods के लिए theoretical assumptions हैं, ठीक है, तो यहां पर इसकी क्या assumptions है, देखते हैं, एक बारी, payback period के assumptions क्या क्या है, ठीक है, तो पहली adjustments है यहां पर, कि पहले हम यह यह ज प्रोजेक्ट बूड़ी जितना ज्यादा टाइम का होगा उतना ही ज्यादा रिस्क होगा रिस्क होगा तो और यह ही है करते हैं अब यहां पर इसको एडवांटेज क्या क्या है सबसे पहले बात तो अगर इसके मतलब पॉजिटिव की बात करें तो पॉजिटिव में तो सबसे पहला तो यह है कि सिंपल है ठीक है एंड स्टेट फोरवर्ड कोई इसमें एक्स्ट्रा कैलकुलेशन नहीं कोई कुछ नहीं ठीक है मतलब हम सरलता के साथ इसको कैलकुलेट कर सकते है ठीक है अब जो चीज़ सरल है तो उसके इंदर कुछ ना कुछ खामिया भी होगी समझ गए तो यहां प इसके लावा और क्या लिमिटेशन है इसकी तो इससे नाम कई बार मेजर नहीं कर सकते है रिस्क की डिफरेंट डिग्रीज को मतलब जैसे अलग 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 प्रपोजल है तो महां पर रिस्क अलग अलग हो सकता है तो हम उसको मेजर नहीं कर पाएंगे ठीक है कमपेर नहीं कर पाएंगे यानिकी इट फेल्स टू मेजर दे रिस्क ऑफ डिफरेंट डिफरेंट डिग्री इन डिफरेंट प्रपोजल गर्मी बहुत है और लिमिटेशन क्या है इसकी और इसके इंदर क्या है देखो इसके इंदर हम टाइम पिरेट को कम करते जा रहे हैं ठीक है यानिकी एकी इसकिंदर फेक्टर है रिस्क का ठीक है यानिकी एकी फेक्टर को रिस्क के यहां पर इवैलोट कर रहे हैं वह है टाइम यानि कि time जितना कम risk उतना कम time जितना जादा risk उतना जादा बस यही कर रहे है सके इंदर तो समझ गए तो देखो आपको यह समझ आ गया हम दूसरे method पर जाने से पहले एक चीज़ समझते हैं कि मतलब जैसे हमने सबसे पहले क्या करना होता है किसी भी proposal को अगर में risk adjust करना है तो क्या से करेंगे ठीक है सबसे पहले तो हम पहचानेंगे सबसे पहले क्या करते है identification of risk identification और फिर उसको measure करेंगे and measurement सबसे पहले identify करना पड़ता है तो उसके बाद क्या करेंगे तो उसके बाद दो चीज़े हो सकती है ठीक है उसको set of करने के लिए हमने risk देख लिया identify कर लिया तो दो चीज़ होंगी जैसे कि हमने last video में inflation पढ़ाता ठीक है capital budgeting under inflation पढ़ाता तो अगर वो वीडियो नहीं देखी तो देख लेना उपर ठीक है आई बटन से तो inflation के अंदर हमने पढ़ाता कि जो absolute return होता है या फिर real return जो होता है वो inflation से क्या होता है मतलब inflation rate के वे से affect हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर भी क्या है और ऐसा क्यों हो रहता है क्योंकि दो तरह के cash flow है ठीक है real होगा nominal होगा और दो तरह के discount rate है real और nominal तो अगर real cash flow होता तो तो रियल डिस्काउंट रेट से डिस्काउंट करेंगे अब इस किंदर क्या है इस किंदर भी हमको यहां तो हमने जो मेजर कर लिया अब उस रिस्कों को अड़जस्ट करेंगे तो कहां कहां अड़जस्ट कर सकते यहां तो हम उसको अड़जस्ट कर दें तो अड़जस्ट र discount rate to reflect the risk या तो हम discount rate के अंदर उसको reflect करा सकते हैं ठीक और what we can do ठीक है इसके लावा क्या कर सकते हैं हम cash flow को adjust कर सकते हैं to adjust the cash flows ठीक है to incorporate the risk and and to use and फिर उसको हम क्या करेंगे उसको फिर risk less discount rate के साथ discount करेंगे risk less discount rate के साथ discount करेंगे ठीक है poor discounting मतलब इसका मतलब यह हो गया कि हम सबसे यह हम क्या कर सकते हैं हम cash flow को यह adjust कर दें ठीक है जो हमारे cash flow ते हम को यह adjust कर दें और फिर उसके बाद हम risk free discount rate कर लें हम आप यूज ठीक है अब इसको समझने के लिए हम अगली टेक्निक पढ़ते हैं फिर उससे हम समझ पाएंगे बेटर ठीक है तो next टेक्निक है हमारी आरे डियार तो next टेक्निक कंटीनू करते हैं आरे डियार ठीक है आरे डियार वी चीज रिस्क अड़जस्टिड डिस्काउंट रेट मतलब इसमें हम यह ऐसा डिस्काउंट रेट है जिसके नदर हम रिस्क को अड़जस्ट कर चुके हैं यानि कि देखो जो हमारा पहले मैंने ऊपर आपको बताया था कि जो फिनेंस मेनेजर होते हैं ठीक है किसी भी रिस्क की प्रपोजल को तभी एकसेप्ट करते हैं जब उस से मिलने वाला रिटर्न उसके रिस्क से जादा होना चाहिए तभी करेंगे ठीक है यानि कि अगर मालोग ग्रेटर इसका मतलब हायर डिजाय रिटर्न ठीक है यानि उतने ही ज्यादा क्या होगी बिजायर ज्याइटर तभी हम accept करेंगे अधररवाइस तो हम रिज्यट्क कर देंगे ठीक है पहली बात कि तो देखो इसके अंदर हम क्या करेंगे जैसे riskiness है किसी भी project की जो riskiness होती है riskiness riskiness को क्या करते हैं adjust कर देते हैं riskiness of a proposal किसी भी proposal की riskiness को हम क्या करेंगे आपर adjust करेंगे उसको उसको adjust कर देंगे अपन किस के अंदर discount rate के अंदर ठीक है तो ऐसा ही discount rate क्या कहलाता है फिर risk adjusted discount rate ठीक है RADR समझे देखो जैसे अगर मालोग कोई cash flow है ठीक है कोई cash flow है जिसका मतलब वो किसी risky risky proposal का cash flow है ठीक है तो जितना जादा risky proposal का cash flow होगा ठीक है तो हमको उतने ही जादा higher discount rate से discount करना चाहिए उसको ठीक है मतलब उतने ही जादा higher discount rate से discount करना चाहिए अब आप बोलोगे यह क्या मतलब हुआ discount rate क्या होता है discount rate का मतलब क्या है भई minimum rate of return मतलब minimum rate of return जितना चाहिए अपने को ठीक है उतना तो मिलना ही चाहिए तो मतलब, जितना ज़ादा risk है भाई, उतना ही ज़ादा अपना minimum rate of return होगा, यानि कि इसको अपन desired return भी तो कह सकते, कि मतलब जो हमारा desire return है, हमें जितना return चाहिए, ठीके, वो उतना ही ज़ादा होगा, जितना ज़ादा risk होगा, समझ गे, वो कहते हैं ना कि higher the risk higher the return ठीक है higher risk मतलब higher return अगर वो मिलेगा then we will consider the project otherwise we will reject higher risk higher return यही तो है बस concept simple सा ठीक है ऐसे ही तो कोई भी investor होता है वो यही करता है भाई रिस्क तो जब ज्यादा लेगा न जब उसको return ज्यादा मिलेगा जैसे कि अगर mutual funds की बात करें तो mutual funds में categories होती है ज maximum funds जो होते हैं हमारे तो उनके इंतर रिस्क क्या होता है इंडर बहुप ज्यादा होता है लेकिन उनके दर return भी ज्यादा होता है फिर CAGR प味ले ज्यादा होना बिसका ma सकते है कि जो हमारा discount rate है ठीक है discount rate है हमारा दो और रिस्क है दो ठीक है discount rate और risk जो होता है वो क्या है वो एक दूसरे के direct proportionate है that means risk जितना ज्यादा discount rate उतना ज्यादा चाहिए अपने को ठीक है समझगे guys simple है अगर माल लो देखो अगर कोई risk नहीं है ठीक है इसके अंदर कोई risk होने का मतलब discount rate होगा वह risk free discount rate इस risk free that means discount rate के हमारा risk free होगा वाईस समझगे तो ऐसी डिस्काउंट रेट को क्या गयता है रिस्क फ्री डिस्काउंट रेट कहां मिलता है ठीक है रिस्क फ्री डिस्काउंट रेट का मतलब क्या है तो रिस्क फ्री डिस्काउंट रेट एक तरह से आप ऐसे समझ सकते जैसे कि कोई भी इंवेस्टर है ठीक है वो क्या करेगा तो ग यह भजिए लिकाउंट रेट इस रिष्क फुरी या फिर ख़ंगते को इससटे हैं लिष्क फ्री confess कि वही क्या सकते विक अंट अगर मालुव हमारे पास ड्श्याल थिक ड्श्बिरेंट प्रैस्ट तुसे команд फूर्पे पर फ्रॉजल अ कि उनका रैंक अलुकर लगे हैं ठीक है रिक भी क्या हुगा रिस्क इस जुडा हुगा तो सबका मौ योthmus होगा अब वो डिफरेंट हो इतना इसका मतलब डिसकाउंट रेट भी क्या होगे उनके डिफरेंट होगे अल्सो भी डिफरेंट ठीक अब देखो यहाँ पर जो दो रेट है एक तो हमारा रिस्क फ्री रेट है ठीक है रिस्क फ्री डिसकाउंट रेट है यानि कि जो गवर्मेंट सिक्योरिटी पर मिल सकता है में और एक है हमारा ठीक है एक है हमारा रिस्क अडजस्टिड डिसकाउंट रेट रिस्क अडजस्टिड डिसकाउंट रेट ठीक है दो डिसकाउंट रेट हो गए है तो जो हमारा रिस्क फ्री डिस discount rate है let is denote by अब तक हम जिस से करते हैं small k यह हमारा small k है ठीक है और जो risk adjusted है let is let it denote by k a समझ गए risk adjusted discount rate तो इन दोनों को difference होता है ठीक है इन दोनों को difference होता है अब जैसे यह risk free है इस किंदर कोई risk नहीं है अब इस किंदर क्या कै सामिल है तो सकिंदर दो चीज लोगे न एक में तो discount rate तो है ही ठीक है पलस में इस किंदर क्या जुटा हुआ है risk जुडा हुआ है अब let's suppose risk मतलब alpha ठीक है alpha मतलब क्या है risk premium यह है हमारा risk premium यानि की of є जो हमारा risk का factor है वह ही क्या है risk problem है that means जो हमारा रिस्क adjusted discount rate जो होगा ठीक है RADR that is KA ठीक है ये किसके बरावर होगा तो ये risk free यानि कि K plus में जो हमारा alpha है alpha यानि कि risk premium इसके बरावर होगा समझ गहें तो RADR में क्या सामिल होता है RADR में risk premium भी सामिल होता है ओके इसका मतलब RADR के अंदर दो चीजे हैं ठीक है RADR के अंदर दो चीजे हैं एक तो risk free rate है risk free rate plus में और क्या इसके अंदर तो risk premium है ठीक काई ये दोनो चीजे हैं तो इसको कैसे लिखा k a is equal to risk free rate यानिकी k plus में risk premium यानिकी alpha ठीक है भई अब हमें क्या करना है जैसे कि हम NPV calculate करते थे पहले ठीक है तो NPV कैसे calculate करते थे NPV calculate करते थे हम earlier time जब यह risk free rate लेकर कैसे करते हैं याद होगा आपको summation और यहाँ पर 10 अरे चल जा भाई ठीक है यहाँ पर cash flow ठीक है और नीचे कह लेते हैं 1 plus k raise to power n और minus में c0 ऐसे करते थे पहले अब यहाँ पर क्या करेंगे तो जब हमें यह risk वाला factor include करना है ठीक है तो हमारा formula change हो जाएगा हमारा formula क्या हो जाएगा और इस वाले NPV को कहेंगे risk adjusted NPV तो इधर कैसे निकालेंगे बस सब कुछ सेम रहेगा आपका मतलब इधर कुछ भी चेंज नहीं करना almost ठीक है तो सब कुछ सेम है यहाँ पर cash flow लेंगे ठीक है और नीचे बस यहाँ चेंज होगा ठीक है यहाँ पर चेंज लाएगा तो यहाँ पर अपने उधर क्या ल adjusted rate लेंगे समझ गए और माइनस में cash flow ओके तो यह हमारा हो गया किसका फॉर्मुला आरे एन पीवी यानि कि यह वाली चीज क्या है ठीक है यह वाली चीज क्या गाइज है तो यह है अपना रिस्क अडजस्टेड डिसकांट रेट आरे डियार समझें तो यहाँ पर आरे डियर वाला आपको समझ आ गया अब यहाँ पर रूल क्या है मतलब acceptance रूल ठीक है रूल क्या है तो जो NPV पर होता था वो इधर अपलाई होगा ठीक है मतलब positive NPV है तो accept करते थे ठीक है तो same चीज यहाँ पर भी गरने है अपने को ठीक है तो that means यहाँ पर अगर हमारा जो हमने NPV calculate कर रहा है risk adjusted NPV ठीक है वो हमारा अगर positive है या जीरो है ठीक है तो क्या कर सकते है accept कर सकते है अब वो आपको पता है कि positive होगा तभी कोई accept करेगा जीरो की case में क्यों करेगा ठीक है और दूसरा अगर risk adjusted NPV जो हमारा है वो negative आ जाए ठीक है तो हम क्या कर देंगे reject कर देंगे बस सांतिपूरवक सब्सक्राइब करते हैं इसको देखो इसके इंदर क्या है इसके इंदर हम profit को देखते हैं सिर्फ ठीक है NPV है तो NPV में तो profit अप्रोच है profit oriented है ठीक है इसके लावा यहाँ पर time value of money को हम consider करेंगे ठीक है इसके लावा यहाँ पर risk adjustment हो रहा है ठीक है और benefit क्या है इसके इंदर हम future generated cash flows है ठीक है उनको भी हम यहाँ पर क्या कर सकते है और इसके लावा इट है इन expecting the future profit generated बाया risky project मतलब risky project से हमको कितना future में profit मिल सकता है क्योंकि हम यहाँ पर risk adjusted वह निकाल रहें NPV ठीक है तो यह हमरे को पता चल जाता है इससे समझे तो यह फायदा इसका और लिमिटेशन क्या है तो इसके अंदर लिमिटेशन गाइज एक है मतलब एक सबसे बड़ी लिमिटेशन आपने नोपिस करोगी जैसे हमने पहले ही हमने एक चीज लिखी थी कि यहाँ पर तो लिमिटेशन की बात करेंगर सबसे बड़ी लिमिटेशन यह है कि यहाँ पर जो फ्यूचर कैस फ्लो जैसे मैंने बताया था अंसरटेन होते हैं कभी-कभी यानि कि दो-तिन उप्षन से हमारे पास उसमें से कुछ भी मिल सकता है तो उसके बार में तो हमने आपर कुछ किया ही नहीं ठीक है यानि कि ड़ अर्ज़स्ट द फ्यूचर कैस फ्लो ज़िच आर रिस्की एंड अंसर्टेन ठीक है उनको अर्ज़स्ट नहीं करा हमने आपर समझे अब इसको इज़्स्ट करने के लिए यहींवाला जो फैक्टर है जिसको यहां पर एक्नोर कर दिया गया है इसको ही अरजस्ट करने के लिए ہ्मको एक स्टै्टिस्टिकल टेगव करना है जो कि हमारे रीएंonne может है और वह क्या है probability डिस्टüssow टेकनिक उसके पास टीर में कोशन भी आ रखे हैं ठीक है तो वो हमें ध्यान से करनी है probability distribution टेकनिक उसका प्रयोग करते हैं इसके इंदर उनको अड़िस्ट करने के लिए ठीक है समझे तो ये था हमारा RADR समझे गाइस अब नेक्स्ट अप्रोच कौन सी है हमारी certainty equivalent that is CE वो सुरू करते हैं हम सलिए so guys let's start technique number three that is certainty equivalent certainty equivalent technique जिसको sort में CE कहते हैं ठीक है ये कर रहे हैं तो इसके इंदर क्या करेंगे जैसे हमने पिछले वाले में क्या किया था RADR में तो RADR में हमने discount rate को यह चेंज कर दिया था ठीक है discount rate के अंदर हमने adjust कर दिया था अब यहां पर क्या करेंगे हम यहां पर basically adjust करेंगे cash flows को ठीक है तो यानि कि यहां पर क्या करेंगे अगर चेंज करता हूँ adjust the future cash flows instead of इंस्टेड ओफ अडजस्टिंग इंस्टेड ओफ अडजस्टिंग discount rates मतलब वहां पर हमने discount rate को adjust कर रहा था यहां पर हम क्या करेंगे future cash flow को adjust करेंगे ठीक है discount rate को adjust नहीं करेंगे ठीक तो यहां पर क्या है जो हमारे uncertain जितने भी हमारे uncertain या कहेंगे risky जो cash flow थे उनको convert कर लेंगे सबसे पहले certain में ठीक है यानि कि firstly हम क्या करेंगे तो uncertain जो भी हमारे uncertain या फिर कह सकते है risky cash flow होंगे ठीक है उनको अपन convert कर लेंगे किस के अंदर certain cash flows के अंदर ठीक है सबसे पहले यह करेंगे फिरम क्या करेंगे then जो भी हमारे adjusted cash flows आएंगे ठीक है जो adjusted cash flows होंगे ठीक है उनको क्या करेंगे discount करेंगे are discounted at the rate risk-free फिर उसको किस rate से discount करेंगे तो risk-free rate से risk-free rate to find NPV ठीक है समझके certainty equivalent में क्या होता है तो इसका procedure देखते हैं procedure of CE ठीक तो सबसे पहले क्या करना है हमें estimate करना है future cash flows को estimate the future cash flows ठीक then क्या करेंगे then calculate करना है calculate CE factor अभी CE factor क्या होता है ठीक है अब दब CE factor calculate करेंगे अलग-अलग years के लिए सब के लिए different years क्योंकि हम क्या कर रहे है इस approach में क्या कर रहे है जो cash flow है उसी को adjust कर रहे हैं ठीक है हम cash flow की adjustment कर रहे हैं वहाँ पर हमने discount को adjust कर रहा था यहाँ पर future cash flows को क्या कर रहे है अडजस्ट कर रहे है तो future cash flow को adjust करने के लिए हमको एक factor चाहिए होता है और उसी को कहते है c e factor ठीक है c e factor तो c e factor कैसे calculate होगा मतलब c e factor अगर मैं बताओं आपको यह क्या है तो इसका मतलब यह है कि हम present money अगर हमको कोई present में कोई पैसा दे रहा है ठीक है present money में future cash flow के बदले ठीक है कितने रुपे ले ले लेंगे अभी वही होता है हमारा c e factor जैसे कि अगर आप से अगर मैं example से कहूं तो अगर मालो future में हमें कह दिया कि end of one year आपको मिलेंगे 10,000 रुपे ठीक है एक साल बात 10,000 रुपे मिलेंगे आपको और आपके पास दूसरा option है कि 7,000 अभी ले लो ठीक है present में 7,000 ले लो तो मतलब अगर company की policy होगी तो 7,000 चूस कर सकती है समझ गए तो यह जो 10,000 के बतले हमने 7,000 ले लिए यही present यही क्या हमा हमारा कैसे calculate होगा देखो C factor calculate होगा that means 10,000 के बदले कितने ले लिए 7,000 तो यहां पर C factor कितना आ गया तो 0.7 आ गया यह हमारा C factor हो जाएगा समझे यानि कि present money के अंदर हम कितने amount को accept कर लेंगे ठीक है और उसके बदले हम future का cash flow क्या कर देंगे sacrifice कर देंगे वही क्या है हमारा C factor ठीक भाई तो अगर firm ready है भाई 7,000 accept करने के लिए आ जी तो यहां पर 0.7 क्या हो जाएगा C factor हो जाएगा अपना ठीक है 0.7 क्या होगा तो C factor हमारा 0.7 हो जाएगा अभी जो C factor है आप एक बात बताओ अगर मालो रिस्क जादा है ठीक है तो रिस्क जादा है तो हम क्या कर प्रिजर्ट में क्या बोलेंगे भाई तु ऐसा कर उतने ही कम पैसे दे दे हम तो कहेंगे कि 6000 अगर मतलब यहां पर सी क्या आएगा अगर मालो रिस्क बढ़ गया ठीक है रिस्क बढ़ गया पहले अलग था बढ़ गया रिस्क तो यहां पर सी कि एक अग ठीक जादा तब 6,000 divided by 10,000, यानि कि 0.6 आ जाएगा, और पहले कितना आ रहा था, 7, तो पहले risk कम था, तब CE जादा आ रहा था, ठीके, आप risk जादा है, तो CE कम आएगा, यानि कि inverse relationship है, दोनों के बीच में, ठीके बही, तो risk जादा, इसका result यह होगा, कि CE की value कम आएगी, मतलब जो हमारा CE factor है, वो कमाएगा, समझके, देखो, फिर number 3, पहले आपको estimate करना है, cash flows को, और फिर CE factor को calculate करना है, then क्या करना है, multiply करना है, simply, ठीक है, जो हमने cash flows को estimate कर आता, multiply estimated cash flows with CE factor, और CE factor से multiply करके क्या बन जाएगा हो, तो वो value हो जाएगी, adjusted value, ठीक है, मतलब risk adjust हो जाएगा फिर उसके इंदर, उसके बात क्या करेंगे, number 4, discount करेंगे, discount the certainty equivalent cash flow, वो जो यहाँ पर multiply करेंगे, जो हम estimated cash flow और CE factor को, ठीक है, तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, certainty equivalent cash flow, CE, CF लिख रहा हूँ में, स्वाट में, ठीक है, certainty equivalent cash flow, CE, CF, ठीक, certainty equivalent cash flow जो आएगा, तो उसको हम discount करेंगे, किस rate पर, तो add the rate risk free, risk free जो rate होगा, उस पर discount करेंगे, ठीक है, फिर क्या निकालेंगे, to find NPV, और ऐसे करके NPV निकाल लेंगे, ठीक, तो यहाँ पर जो निकल के आएगी, NPV क्या होगी, अगेन, risk adjusted NPV निकल के आएगी, तो यहाँ जो formula होगा, गाईज, वो क्या होगा, summation, यहाँ पर alpha, ठीक है, यहाँ पर यह alpha, alpha क्या है, तो alpha हम CE factor को alpha से denote कर रहें, ठीक है, CE factor को हम किस से denote कर रहें, alpha से, ठीक है गाईज, तो हर year के लिए अलग-अलग CE factor होगा, तो यहाँ पर i-th year, ठीक है, तो हर year के लिए अलग-अलग CE factor लेंगे, और यहाँ पर cf initial cash flow, ठीक है, और नीचे 1 plus में discount rate, ठीक है, और कौन सा discount rate लेना है, risk free वाला, ठीक है गाईज, और minus में, c0 initial cash flow, ओके, ठीक है, अब देखो, जो c factor होता है, जो हमारा c factor, यानि कि alpha की जो value है, ठीक है, c factor always, अब इसकी जो value होगी, ठीक है, इसकी जो value होगी, 0 से 1 के बीच में होती है, ठीक है, अब चलिए, आगे चलते हैं, अब decision rule क्या है, certainty equivalent में, NPV based है यह ठीक है, तो यहाँ पर, जो हमारा certainty equivalent, NPV जो आएगा, c e n p v, अगर यह positive है, यह 0 है, देन accept, अगर negative है, देन reject, simple है, ठीक है, तो यह certainty equivalent approach थी, risk adjust करने की, ठीक है, now, we are moving towards next approach, that is sensitivity analysis, ठीक है, sensitivity analysis, okay, so rightly, in this approach, we analyze the change, change in the projects, NPV, मतलब NPV कैसे change हो रही है, ठीक है, NPV कैसे change हो रही है, या फिर कह सकते, IRR भी हो सकता है, ठीक है, तो NPV या IRR कैसे change हो रहा है, किस वज़े से, 4R, change in one variable, मतलब, जैसे there are certain variables, ठीक है, काफी सारी variables होते हैं, जिन से NPV पर effect पड़ता है, तो मतलब, किसी एक variable के change होने से, किसी एक variable के change होने से, क्या effect पड़ा है, NPV पर, वही analysis क्या कहला आता है, sensitivity analysis कहला आता है, ठीक है, तो इसके steps देखते हैं, कौन-कौन से steps होते हैं, सकिंदर, steps, सबसे पहला step, ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, identify करेंगे, सारे variables को, जिनका भी influence होगा, किस पर, NPV पर, यानि कि first identify, identify those variables, which have influence on NPV, यानि project की NPV पर, क्या होगा, influence होगा, या फिर IRR भी कह सकते हैं, ठीक, पहले step में यह करेंगे, then, फिर क्या करेंगे, फिर हम mathematical relation देखेंगे, सबके बीच का, ठीक है, यानि define, the, mathematical relation between variables, ठीक, mathematical relation देखेंगे, सबके बीच का, then, third step में क्या करेंगे, impact को analyze करेंगे, ठीक है, analyze the impact of the variables, on the projects NPV, ठीक है, फिर analyze करेंगे, projects NPV, फिर analyze करके, हम कहां पहुच जाएंगे, किसी decision पर पहुच जाएंगे, ठीक है, अब, इसको करने के लिए भी, कुछ यहाँ पर assumption है, ठीक है, तो इसके अंदर कौन सी assumptions होती है, देखो, इसके assumptions कौन सी है, तो इसके अंदर जो भी हम calculate करते हैं, मतलब जो भी यहाँ पर price लेंगे, जो भी change लेंगे, variables में, ठीक है, वो तीन तरह से ले सकते है, change, ठीक है, यह OR में भी पढ़ना है हमें, ठीक है, पर्ट और CPM के अंदर, जो हमारा part and CPM है, उसके अंदर भी पढ़ते हम यह चीज, sensitivity analysis, ठीक है, part and CPM है, वो भी करेंगे, तो इसके अंदर तीन changes है, तीन prices है, ठीक है, एक होता है pessimistic, then होता है expected, then अपना है optimistic, ठीक, तीन प्राइज होता है, pessimistic मतलब lower, ठीक है, expected मतलब actual वाला, और optimistic मतलब higher वाला, ठीक है, तो तीनों पर हम चेक करेंगे, कि तीनों, अगर तीनों तरहा के रखेंगे, तो क्या-का effect पढ़ रहा है NPV पर, और किसकी वैसे NPV कितना effect हो रहा है, ठीक है, basically हम अगर कहें, तो यह जो होता है, इस analysis में क्या question पूछते है, ठीक है, question क्या होता है, तो question होता है word tip, मतलब क्या होगा, है ना, क्या होगा, अगर ऐसा हो, जैसे कि example के लिए, ठीक है, example के लिए, मालो volume क्या हो अगर volume बढ़ जाए तो या घट जाए तो तो क्या होगा ठीक है इसके लावा cost ठीक है या फिर कह सकते है fixed cost तो इनके बढ़ने पर क्या होगा या घटने पर क्या होगा ठीक है project पर क्या effect पड़ेगा NPV पर ठीक है इसके लावा अगर प्रोयक्ट डीले हो गया मान लो ठीक है तब क्या होगा ठीक है है या फिर खेff duty हो गया तो इन सा इप्रस्टतिह्यों के बातर आ हमें किसिते मिलते है इसके लाँ और क्या हो सकता है जैसे कि इस सेलिंग प्राइज अपना काम हो गया यह जादा हो गया तो क्या इफेक्ट पड़ेगा इन पीवी पर ठीक है तो यह सारी चीज़ें हम एवैल्वेट करते हैं तो यह सारा एवैल्वेशन करके हम किस से आंसर करेंगे तो मैं लिख देता है यहां पर तो दीज आल विख दिए आंसर्ड ना ऑर और रहा है तो देख दॉत देख दो आंसर्ट कर सकते हैं ओके ना एक एग्जांपल लेते हैं मार पास ठीक है क्या प्रबोजाल है लाइफ है वह seven years से ठीक है और इसकी जो कॉस्ट है वह में नहीं दोगानी एक ठीक है और जिसकी कॉस्ट जो है 10 million है थे देखो तो टोतल इंवेस्टमन्ट हमारी टोटल इंवेस्टमेंट हमारी यह हमारी थाउजन्स में टीक है तो कितनी है तो पूटीन थाउजन थाउजन्स में और इसके लावा जो हमारा सेल्स वैल्यू जो निकल के आएगा सामने इससे वह हमारा और फिकल के तो यह मैं जो थाउजन्स में इसके लावा जो यू सेल्इंग प्राइ Tür ट्वेंट met 모습 हमारी यूनित जो वेरिवल कोस्ट है वो हमारी टैन रुपीज है इसके लाव हमारी एनुवल फिक्स कोस्ट एनुवल फिक्स कोस्ट यह हमारी 5 5 लेक है ठीक है कि अच्छा 3-0 तो पहले से 5,000 ठीक है 3-0 पहले से हैं आपर ओके और यहां पर हमारा डेप्रीसेशन है ठीक है एसलम विदी से 2000 देन कॉर्परेट टैक्स है ऐसे कोश्चन आते हैं ठीक है कॉर्परेट टैक्स है 30 परसेंट और जो डिसकाउंट रेट दे रखा है मैं अब आप से पूछ रहा है कि बताईए तो यह बताना है इसके इंदर हमें तो हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर नेट कैस्ट लोग करते हैं ठीक है नेट कैस्ट लोग तो यहां पर कैसे करेंगे गाइस तो यह होगे अपना सेल्स वाल्यम वन थाजन ठीक है इंटू करेंगे यहां पर कॉंट्रिबूशन किया आएगा तो सेल्स प्राइज माइनस बी सी माइनस करेंगे 20 माइनस 10 ठीक है देन माइनस करेंगे इसमें से फिक्स कोस्ट 5000 और प्लस में देप्रिसेशन भी माइनस करेंगे ठीक यह जितना भी आएगा इसको एंटू करेंगे 1-0.3 टैक्स रेट टैक्स रेट टैक्स रेट निकाल देंगे 30% टैक्स रेट माइनस कर दिया एड़ दी एंड दुबार से इसके इंदर डेप्रिसेशन एड़ कर लेंगे एज नॉन कैस एक्सपेंस है तो यहां पर कितना आएगा इसको सॉल्व करने पर 20 में से दिस गया 10 10,000 माइनस में 5 और 27 3,000 आजाएगा टोटल ठीक है 3,000 इंटू में 0.7 और प्लस में 2,000 तो तीन सुल्व एक इस सो प्लस में 2,000 तो यहां पर कितना आगया गाईस यहां पर आगया 4100 ठीक है तो यह हो गया हमारा एन्वल कैश फ्लो ठीक है एन्वल नेट कैश फ्लो अब हम पेड़ जो में गुलेट करनी है एन्पी इन्पी एड यृ nouग फशल पर्सेंट अब यह एन्वल है ठीक है तो टी लगा दिंगे आपर फ्ल परसंट की सेवन यिर्ज कलिए ठीक है तो अन्टी एड़रेट 12% 47 years ठीक है तो उसकी value कितनी होती है तो NPV एड़रेट 12% कितनी आ जाएगी 400 रुपे हमारा net cash हो है ठीक है 400 net cash हो है और into करेंगे 7% की annuity ठीक है तो 12% स्वरी 12% 7 years के लिए तो यहाप रोजाएगा हमारे पास 4.564 ठीक है और इसमें से minus कर देंगे initial investment 14,000 तो यह हमारा आएगा 4712 ठीक है यह हमारी NPV आगई है और यह 4712 positive है तो since NPV is positive तो इसका मतलब क्या इसका मतलब यह यह भी है एक्सेप्ट कर लेंगे तो इसका IRR calculated है जो ठीक है वो मालो 22% है अभी क्या है अभी सब कुछ normal रखके हमने calculate कर रहा है ठीक है जो हमारे पास given data है और यह सारा जो given data है ठीक है यह सारा जो data है इसको अपन क्या कहते है तो यह हमारा expected data है हमने expected है ठीक है अब हम क्या करेंगे इन सभी variables को change करके देखेंगे ठीक है अब एक को change करके देखते है और क्या impact पड़ेगा वो देखेंगे फिर इसका अब फोर्कास्ट करेंगे फोर्कास्ट अंडर डिफरेंट अजमसंस जो हमने उपर अजमसंस देखी थी ठीक है तो उन सभी अजमसंस के अंदर हम देखेंगे फोर्कास्ट अंडर का अजमसंस ओके तो हमारे पास ये variables हो गए कौन कौन से variables है तो हमारे पास volume है ठीक है volume then selling price then variable cost then annual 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 fixed cost ठीक then we have ये तीन तरह किया प्रोच है ठीक है तीन तरह किया जमसंस दिया हमारी एक थी पैसिमिस्टिक ठीक then expected then optimistic ठीक अब इधर हम माल लेते हैं इधर हमारे पास क्या क्या था thousand volume thousand ठीक है selling price कितना था 20 variable cost 10 ठीक है और ये थी annual fixed cost 5000 तो इधर हम कर देते हैं और ये भी बढ़ा दी हमने ठीक और इस तरफ 1150 volume बढ़ गया ठीक है selling price भी बढ़ गया 2300 और ये हमारी कम होगी cost reduce होती है ठीक है तब फाइदा है analysis ठीक है under different assumptions different assumptions ठीक तो यहाँ पर variables variables में क्या क्या है मार पास तो variables में मार पास volume है ठीक है volume then we have selling price variable cost and annual fixed cost ठीक है फिर यहाँ पर pessimistic then expected then optimistic ठीक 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 यहाँ पर हमने क्या calculate कर लिया सबके सबका calculate कर लिया ठीक है एंपीवी calculate कर लिया सबका तो volume जब हमने pessimistic वाला volume लिया और बागी सारी चीजे पर इंपीवी आगया हमारा negative ठीक है पैसी मिस्टिप पर तो सारी चीजें क्या आएंगी अल्मस्ट नेगिटिव आएंगी इस पर हमारा 4872 ठीक है selling price अगर हम यह वाला लेते हैं इस पर 81 ठीक है और इधर 2315 positive annual fixed cost कम हो रही है सब्सकт推 है सुरी भटरिये यहाँ पर तो हमको पताहिए यहाँ पर कितना आ रहा था 4712 रहा था वहर केस में 4712 रहा था हमने सब कुछ वही Лिर्फिप पर क्या है यहाँ पर अलग आएगा इधर हार है नैंटी फाइग जिरो थी तो यहां पर हम क्या करेंगे तो आपको दिख रहा हो गए आप सबसे आदा चेंज किस की वैसे आ रहे हैं तो सेल वॉल्यूम पहली बात तो यह पैसिमिस्टिक वाला वॉल्यूम ले रहे हैं तो 81 हो गया नेगटिव और एकस्पेक्टिव ले रहे हैं तो 4712 और ऑप्टिमिस्टिक में 95 हो तो यहां पर डबल होता नजर आ रहा है यानि की बहुत ज्यादा फ्लॉक्शुरिशन हो रही है किसके वैसे वॉल्यूम के सब्सक्राइब कर रहे है तो most critical क्रियोग टैस assess वैसे और दूसरा क्या है मेरा उनिट लेंग प्राइज़क्राइब और यूनिट सेलिंग डाइश ठीड़ी है यह दोनों हमारे क्या क्या कहलेंगे तो यह दोनों क्या बारएंगे most critical variables क्यों क्योंकि यहां पर जो NPV है ठीक है क्योंकि यहां पर जो NPV एन की विज़े से उसके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजिस आ रहें ठीक है एन पीवी कि सिग्निफिकेंटली चेंजिंग अब यहां पर इसी का एक इसी का एक सब पार्ट है वो है मारा डीसी एफ ब्रेक इवन अनलिसिस ठीक है डिसकांटेट कैस फ्लोज ब्रेक इवन अनलिसिस तो इसका मतलब होता है जो हमने उपर सेंस्टिविटी अनलिसिस करी अभी तो इसके नदर हमारा अगरनद हो किसी वेरिवल और को चेंज कर सकते हैंकि वट शूर्ड बीडर मिनिममउंपॉइंटन ऑट ऑके दो हम देख रहे थे कि अगर यह वा तो च्ल क्या हूआ इसके उबर करेंगे इसके इनदर ऊंथर अशर करने की लोवर कें कर ब необход गांड हा न एक लो का मुदा को कितेंए कंबिजिअ कर अगे सकते न्य improved नेगेटीव, अब नेगेटीव, अमतव हम, ब्रेक इवन पोईंट, उसी पोईंट को कुए जहाँ पर यही प्रेक इवन, यही ब्रेक तो क्या करेंगे मैंने बता दिया आपको इसी point को break even point काएंगे जहाँ पर हमारा τवakah他们 a minimum कितने sales volume को minimum पे ला सकते हैं क्या minimum value होगी sales volumeookie ऐसे कि हमारा उपर वाल danesAmplus से करेंच न्यट कैस फ्लो हमारा कितना आ रहा थाolutions az तो हमारी निकाली थी कितनी आई थी 4712 अब यहां पर करंट वोल्यूम इस जगहाँ पर देखें तो इस जगहाँ पर हमारा वोल्यूम कितना था तो अगर हम इसको तो इसको रिडियूस करते जाएं तो इसको रिडियूस करेंगे कब तक अंटिल अंटिल नपीवी वी बिकम्स जीरो बिकम्स जीरो और जहां पर जीरो हो जाएगी ठीक है, at the point, where NPV will be 0, that is break-even point, उसी को क्या बोलेंगे guys, उसी को बोलेंगे break-even point, समझ गए, break-even point क्या होता है, समझ गए होगे, तो यहाँ पर हम calculate करते हैं एक बारी, अपने example के लिए, ब्रेक-even point क्या होगा, अदलब कितने units पर होगा, ठीक है, देखो, तो यहाँ पर, यह हमने ले लिए भी, ठीक है, यही तो निकालना है में, भी निकालना है, वल्यूमी तो निकालना है, ठीक है, और इधर लेंगे हम, SP माइनस में VC, ठीक है, contribution यानिकी, और माइनस में annual fixed cost, AFC, ठीक है, ठीक है, फिर, यहाँ पर, क्या लेंगे, तो वन माइनस tax rate, plus, depreciation, ठीक है, और माइनस में, investment की value, ठीक है, ऐसी करते हैं, माइनस में investment की value, ठीक है, अब यहाँ पर value put करते हैं, सब की, तो हमारे पास, बराबर में तो 0 रखना है, ठीक है, यह तो पता है, क्योंकि NPV को कितना लाना है, 0 लाना है, तो मैं इदर 0 लिख देता हूँ, यहाँ लिख दिया, हमने 0, ठीक है, NPV की जगह क्या लिख दिया, 0, बराबर में, volume, यहाँ पर 20-10, ठीक है, देन, माइनस करेंगे इसमें से, depreciation, ठीक है, तो depreciation कितना, अपना 5000, ठीक, 5000, ओ सारी, annual fix cost minus करेंगे, 5000, ठीक है, देन, multiply करेंगे, तो 1 माइनस में, 0.3 tax rate, plus, 0.3 into में, depreciation, depreciation कितना था, 2000, ठीक है, और इस सब को भी, इस सब को भी किस से multiply करना था, annual factor, ठीक है, तो annual factor कितना था, 4.564, 4.564, ठीक है, और देन, माइनस करेंगे, अपने, इसमें से, क्या, investment, investment कितनी था, starting, 14,000, ठीक, अब इसको solve करेंगे, जा, पूरा, ठीक है, तो 0 is equal to, तो V is equal to, 27,234, divided by, 31.9, 4, 6, 6, और इसको काटने के बाद आएगा, एप्रोक्स, 853, ये क्या है, हमारा volume, मतलब, एट, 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 वन, और सोरी, तो 853 आजाएगा, तो ये क्या है, हमारा, ये वो volume है, जिस पर NPV, ठीक है, NPV क्या है, हमारी 0 है, यानि कि this is the volume, at, which NPV is equivalent to 0, समझ गहे, यानि कि below, अगर हमारा volume, अगर हमारा, below 853 चला जाए, ठीक है, that will result into NPV क्या हो जाएगी, हमारी, negative हो जाएगी, यानि कि unprofitable हो जाएगा, फिर ये project, ठीक है, unprofitable project हो जाएगा, समझ गहे, तो कैसे करना है, ओके गाईज, तो this was about, DCF break-even analysis, ओके, तो यहाँ पर हमारी समाप्त होए, सारी की सारी कौन सी, conventional techniques, of risk, ठीक है, risk adjustment, सारी की सारी risk adjustment के, हमने conventional technique कर ली, अब हम क्या start करेंगे, तो अब हमें start करना है, statistical techniques को, ठीक है,